स्वागत आप सबका वेस्ट इंडीज वुमेन बनाम आयरलैंड वुमेन के तीसरे टी ट्वेंटी I के अंदर, जो खेला जाएगा Daren Sammy National Cricket Stadium के ऊपर। मैच टाइमिंग है रात के ढाई बजे। तो फिर से आपको यहाँ पे बहुत ही बढ़िया गेम देखने को मिलेगा। नाइट मैचेस भाई साहब बहुत तगड़े होते हैं। रात को उठो, अलार्म सेट करो, मैचेस ज्वाइन करो, फिर उसको देखो, अलग ही लेवल का उसके अंदर थ्रिल होती है। अब देखो टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर लो, क्या फ़ायदा है। लाइनअप्स के बाद कोई भी अपडेट आएगी तो मैं टेलीग्राम पे पोस्ट कर दूंगा। ज्वाइन कैसे करना है लिंक मैंने आपको डिस्क्रिप्शन और कमेंट सेक्शन में दिया हुआ है। चलते हैं Pitch Report की तरफ। तो अब देखें इस वेन्यू के ऊपर सात जुलाई को ही मैच हुआ था रिसेंटली, दूसरा टी ट्वेंटी मैच था। पहला टी ट्वेंटी मैच भी इसी वेन्यू के ऊपर हुआ। तीन मैच की जो ओडीआई सीरीज थी इसी वेन्यू के ऊपर हुई थी पूरी। तो आप सोचो इस वेन्यू के ऊपर अभी तक पांच मैचेस हो चुके हैं। स्कोरिंग पैटर्न समझते हैं यहाँ पर कैसा बना है। जो पिछला गेम था उसके अंदर आयरलैंड पहले बल्लेबाजी करती है, एक सौ तेरह बनाती है, एक सौ चौदह का टारगेट देती है। फिर आती है यहाँ पे वेस्ट इंडीज की टीम चेस करने। उन्होंने यहाँ पे सत्रह ओवर के अंदर टारगेट चेस कर लिया, करीबन बीस बॉल रहते। उससे पहले एक सौ बारह का स्कोर था, एक सौ तेरह का टारगेट रहा। फिर जो टीम चेस करने है यहाँ पे वेस्ट इंडीज की, लास्ट बॉल पे एक रन चाहिए था, टारगेट चेस कर जाती है। तो आप समझ सकते हो यहाँ पे एक सौ दस से लेके एक सौ तीस तक एवरेज स्कोर देखा जा रहा है। वेस्ट इंडीज वुमेन का होम ग्राउंड है, इन्होंने यहाँ पर दस मैचेस खेल के सात मैच जीता है, तीन मैच हारा है। आयरलैंड वुमेन यहाँ पे दो मैच खेल के दोनों हारी है। बैटिंग फर्स्ट एक मैच जीता गया, चेस करते हुए यहाँ पे तीन मैचेस जीते गए हैं। और जो लास्ट मैच था दूसरा टी ट्वेंटी I का, उस गेम में चार विकेट फास्ट बॉलर्स का था, मात्र एक विकेट वहां पे स्पिनर्स ने निकाला था। रन आउट बहुत हुए थे उस गेम के अंदर, पांच से छह रन आउट हो गए थे पूरे। लास्ट चार गेम्स में पेसर्स ने सोलह विकेट निकाला है, पहली पारी में आठ, दूसरी पारी के अंदर भी आठ है। राइट आर्म पेसर्स के सोलह विकेट्स हैं। स्पिनर्स की बात करें बीस विकेट्स आप देखो, पहली पारी के अंदर तेरह, दूसरी पारी के अंदर छह। और ये आप देखें ऑफ स्पिनर्स का बारह, लेग स्पिनर्स का चार, लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स स्पिनर्स का यहाँ पे चार विकेट है। तो स्पिनर्स यहाँ पे गेम में आते हैं और देखते हैं इस मैच में कैसा प्रदर्शन देते हैं। सेकंड इनिंग्स में यहाँ पे स्पिनर्स का सात विकेट होगा, बस इसको करेक्ट कर लेना आप। चलते हैं यहाँ पे पिच के फोटोज़ की तरफ। तो आप देखो पिच ऐसी दिखती है यहाँ पर इस वेन्यू के ऊपर। बहुत बढ़िया पिच है बैटिंग के लिए, बट जो आयरलैंड की टीम है ना उसके पास ढंग के बैटर्स नहीं है, और बैटर है ढंग के तो भी वो स्टेप अप नहीं कर रहे। गैबी लुइस पिछले मैच में फ्लॉप हुई, पहले मैच में भी रन्स नहीं किए। फिर आप देखते हो ऑर्ला पेंडरगस्ट जो सबसे बड़ी स्टार प्लेयर इस टीम की, वो भी रन्स नहीं बना रही। तो ये प्लेयर्स रन बनाएंगे तो एक सौ चालीस आराम से यहाँ पे बन सकता है। तो आप पिच को देखो, ऐसी पिचेस दिखती है, देखने में बहुत अच्छी पिच लगती है। आप देखो ड्राई तो है ही, बट यहाँ पे रन्स भी बनते हैं। अपन ने वेस्ट इंडीज वुमन को देखा था, जिस तरह से हेनरी खेली यहाँ पे, जिस तरह से आपने हैली मैथ्यूज को देखा, तो रन्स तो बन रहे हैं, ऐसा नहीं है ख़त्म पिच है पूरी।
ये स्टेडियम का पूरा व्यू है, टीम न्यूज़ देख लो आप यहाँ पे। हेड टू हेड नंबर्स दोनों टीम्स ने आज तक सात बार खेला, सात के सात में जहाँ पे वेस्ट इंडीज वुमेन जीती है। चलते हैं यहाँ पे प्लेइंग इलेवन की तरफ। वेस्ट इंडीज वुमेन की तरफ से हेली मैथ्यूज ओपन करेंगी। टेलर अगर फिट होंगे तो मैच में आ जाएंगी, वरना फिर से आपको यहाँ पे राशादा विलियम्स ओपन करती हुई दिखेंगी। मैं पहले ही कह रहा हूँ हेली मैथ्यूज के साथ राशादा विलियम्स ओपन करेगी अगर स्टेफनी टेलर फिट नहीं होती है तो। गजनबी, हेनरी, कैम्बेल, फिर आपको जायदा जेम्स दिखती हैं, एफी फ्लैटचर, चेरियन फ्रेशर, समाइला कॉनेल, फिर आपको यहाँ पे दिखेंगे अश्विनी मुनिशर। चलते हैं यहाँ पर आयरलैंड वुमेन की तरफ। गैबी लुइस ओपन करेगी एमी हंटर के साथ। एमी हंटर फिलहाल कीपिंग कर रही हैं। ऑर्ला पेंडरगेस्ट है, Laura Delany one down two down आती हैं, इस टीम की कैप्टन है, वन डाउन पेंडरगेस्ट खेलती हैं। इमा रिचर्डसन, रेबिका स्टॉकेल, लौसी लिटिल। मेरे को लग रहा है आयरलैंड को लग रहा है, मेरे को भी लग रहा है और आयरलैंड को भी ऐसा लग रहा है कि लॉशी लिटिल के खेलने से जॉश लिटिल का काम हो जाएगा। भाई ऐसा थोड़ी होता है, वो जॉश लिटिल अलग है, लॉशी लिटिल अलग है, दोनों सिस्टर्स ब्रदर सिस्टर है। अगर आप नहीं जानते, लॉशी लिटिल बहन है जॉश लिटिल की, बट आप यहाँ पे खिला सकते हो मैरी वॉल्ड्रॉन को, जो आपको थोड़ा अच्छा प्रदर्शन दे सकती है बल्ले से। एर्लिन कैली, कारा मुर्रे, अवा कैनिंग, एमी मोगुरी आपको यहाँ पे खेलती हुई दिखेंगी। अब स्टैट्स की तरफ चलते हैं भाई। मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज़ ये है कि आपको यहाँ पे कुछ प्लेयर्स को पकड़ना है। ये तो कॉमन प्लेयर्स है हेली मैथ्यूज जो सब, तो मैं यहाँ पे कुछ और प्लेयर्स के बारे में बात करूंगा, उन पर आप ध्यान देना। हेली मैथ्यूज का छः मैच में तीन सौ रन है, पाँच विकेट है, सबकी कैप्टन होगी और होनी भी चाहिए जिस तरह की क्रिकेटर है। पहले गेम में सैंतीस रन तीन विकेट, पिछले गेम के अंदर पचास रन एक विकेट निकाला, तो बहुत इंपॉर्टेंट क्रिकेटर है। इस वनडे के ऊपर सात मैच में सात विकेट, वन नाइन्टी फोर रन है। तो भाई स्टैट्स देखो या ना देखो, इस प्लेयर को तो आप मिस कर ही नहीं सकते। स्टेफनी टेलर पांच मैच के अंदर वन सिक्सटी सेवन रन है, वन सिक्सटी वन का स्ट्राइक रेट है, खेले तो ले लेना टीम में। वेन्यू के ऊपर छः मैच में नाइन्टी फोर रन आठ विकेटें हैं। गजनबी तीन मैच में फोर्टी फोर रन है, तेरह चौदह सत्रह नाबाद। वेन्यू के ऊपर तीन मैच में इकतीस रन है, चौदह और सत्रह नाबाद बनाया इसने। हेनरी इंपॉर्टेंट प्लेयर है, बॉलिंग से एक या दो और मुश्किल से डालती है, बट बल्ले से काम करके जाती है। लास्ट गेम में बाईस रन की पारी आई थी इसकी। चार मैचेस में हेड टू हेड में सेवेंटी थ्री रन दो विकेटें हैं। वेन्यू के ऊपर सात मैच में फोर्टी एट रन एक विकेट है। और तीन मैच की ओडीआई सीरीज थी, तो उसमें इसने दो मैच खेला था, फिफ्टी थ्री किया पहले मैच के अंदर और तीसरे में फिफ्टी थ्री किया था, नाबाद दोनों गेम्स के अंदर। तो बहुत अच्छी फॉर्म में चल रही विद the bat ये। शमाइना कैम्बेल कीपिंग स्टंपिंग इतनी करती है, पॉइंट्स बहुत दे जाती है। छह मैचेस में इकसठ रन है हेड टू हेड के अंदर। पिछले मैच में बैटिंग नहीं आई थी बट पॉइंट्स अच्छे दे गई थी। वेन्यू के ऊपर दस मैच में एक सौ पचपन रन है। राशादा विलियम्स बैटिंग कर रही हैं ओपन, दो मैचेस में अठारह रन, दो रन, सोलह रन लास्ट गेम में आया था।
ज़्यादा जेम्स इंपॉर्टेंट नहीं है। एफी फ्लेचर इस टीम की सबसे इंपॉर्टेंट क्रिकेटर है। छः मैचेस में नौ विकटें हैं। बॉल फर्स्ट तीन में तीन, बॉल सेकंड तीन मैच में छः विकेट है। वेन्यू के ऊपर छः मैचेस में छब्बीस रन तीन विकेट है। ये बैटिंग भी कर लेती हैं एफी फ्लेचर। शमाइना कॉनेल पाँच में पाँच विकेट्स हैं। वेन्यू के ऊपर पाँच मैच में तीन विकेटें हैं। चेरियन फ्रेशर बहुत अच्छा स्टेपअप किया है इसने, पिछले गेम में भी बहुत ही इकोनॉमिकल स्पेल था, दो मैचेस में तीन विकेट निकाल चुकी हैं। हेड टू हेड के अंदर ये दो होएगा, वेन्यू के ऊपर भी दो मैचेस में तीन विकेटें हैं। अश्विनी मुनिशर दो मैच में एक विकेट से बॉलिंग फर्स्ट करते हुए, और हेड टू हेड के अंदर भी इसका एक विकेट दो मैचेस के अंदर अलॉन्ग विद द वेन्यू. कहना जोसेफ को लास्ट मैच खिलाया था, बट ना इसकी बैटिंग आई ना बॉलिंग आई थी। मैंने टीम में लिया था भाई, मेरे को नुकसान हो गया था वहाँ पे। दो मैचेस में दो विकेट से वेन्यू के ऊपर, बॉलिंग एक ही बार करिए, बॉल सेकंड करते हुए। फॉर्म इनका बहुत अच्छा है, दो विकेट दो विकेट एक विकेट एक विकेट, अठारह रन एक विकेट, इक्कीस रन एक विकेट, उन्नीस रन जीरो विकेट, पाँच रन जीरो विकेट, चौदह रन एक विकेट। यहाँ पे नीचे लिखा हुआ है छः विकेट, पाँच विकेट, चार विकेट। बट वही बात है, बॉलिंग करेगी या नहीं उसकी गारंटी नहीं है। वैसे सीरीज जीत चुकी है वेस्ट इंडीज वुमन, इस मैच में कुछ भी कर सकती है। अलिया लीन एक मैच में जीरो विकेट है एटीट्यूड में, वेन्यू के ऊपर दो मैचेस में जीरो विकेट है। तो ये सारे प्लेयर्स भी खेल सकते हैं जो बेंच वाले प्लेयर्स हैं। Starting over Henry, Connell, Hayley Matthews, Cherry and Fletcher. डेजर के अंदर Connell, Hayley Matthews, Cherry and Fletcher, Afy Fletcher. पिछले गेम में देखो क्या हुआ था, कॉनेल का था पहला, तीसरा, तेरहवा, उन्नीसवां, हेनरी का दूसरा था, हैली मैथ्यूज का चौथा, छठवां, सोलहवां, अठारहवां, चेरी एंड फ्रेशर का था पांचवा, सातवां, पंद्रहवां, बीसवां, अश्विनी मुनीशर का आठवां, दसवां, बारहवां, चौदहवां, एफी फ्लेचर का नौवां, ग्यारहवां, सत्रहवां था। चलते हैं यहाँ पे आयरलैंड वुमेन की तरफ। तो गैबी लुइस ने छह मैचेस में पचपन रन किए हैं, वेन्यू के ऊपर दो मैच में उन्नीस रन है, रिसेंट फॉर्म अच्छा है इसका। हर मैच में ऐसा हुआ है, फ्लॉप बड़ी बारी, फ्लॉप बड़ी बारी, फ्लॉप। इस मैच में मैं सोच रहा हूँ एक अच्छी बारी आ जाए, वरना मैं ड्रॉप करने के मूड में हूँ उसको। क्यों? क्योंकि आप इनके बदले ना किसी ऐसे प्लेयर को ले सकते हो जो आपको कहीं से वैल्यू दे दे। जैसे कि बस ऑप्शन है कारा मुर्रे का, जो थोड़ी बहुत आपको बैटिंग भी करती हुई दिखती हैं, प्लस वो बॉलिंग से चार ओवर डालती हैं लेग स्पिन के, तो ऐसे प्लेयर्स को आप कंसिडर कर सकते हो। एमी हंटर भी एक अच्छी पिक है बिकॉज ये कीपिंग कर रही हैं। गैबी लुइस से ज़्यादा इंपॉर्टेंट प्लेयर है ये। तीन मैचेस के अंदर 49 रन है, बैट फर्स्ट एक, पंद्रह, तैंतीस, वन के ऊपर दो मैचेस में 48 रन है, पंद्रह और तैंतीस। ओला पेंडरगस्ट बिल्कुल खराब प्रदर्शन दिया है इसने, चार मैचेस में 67 रन है, 61 बहुत पहले बनाया था, चार और दो इसने भी हाल ही के अंदर बनाया सीरीज के अंदर वेन्यू के ऊपर बैटिंग फर्स्ट करते हुए, बॉलिंग से विकेट्स भी नहीं निकाली है। लॉरा डिलानी का यहाँ पे चार मैचेस में टोटल 55 रन है, 34 नहीं होगा यार, 55 होगा, 55 रन है, दो विकेटें हैं, बैटिंग फर्स्ट एक, चौंतीस, बीस पे रन आउट, चेस के ऊपर जीरो। लास्ट गेम में अच्छा प्रदर्शन था, बीस रन बनाए प्लस एक विकेट भी निकाला था इन्होंने। हिमा रिचर्डसन तीन मैच में 67 रन है, वेन्यू के ऊपर दो मैच में अड़तीस रन है। रेबेका स्टोकेल पाँच मैच में छत्तीस रन, बिल्कुल इंपॉर्टेंट नहीं है। लॉस रिटल बिल्कुल इंपॉर्टेंट नहीं है। आर्लिन कैली का तीन मैच में चार विकेटें हैं, बहुत इंपॉर्टेंट क्रिकेटर है, वेन्यू के ऊपर भी दो मैच में चार विकेट्स हैं।
तो मैं एक्सपेक्ट कर रहा हूँ अच्छा रोल रहेगा इस गेम के अंदर फिर से इसका। कारा मुर्रे तीन मैचेस में एक विकेट है, वेन्यू के ऊपर दो मैच में एक विकेट है। एवा कैनिंग का कोई खास स्टेट्स नहीं है। एमा मोगुरी अच्छी स्पिनर है, लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स स्पिन डालती हैं, दो मैचेस में एक विकेट है, बॉल सेकंड करते हुए। सोफी मैकमोहन के स्टैट्स है। मैरी वेल्ड्रॉन का चार मैच में नाइन्टी वन रन है। ली पॉल खेलेगी इस गेम में तो ट्राई कर लेना, दो से तीन ओवर आपको पक्का डालती हुई दिख सकती हैं इस गेम में, विकेट्स भी निकालती हैं। हेड टू हेड के अंदर इसका एक विकेट रह चुका है पहले। स्टार्टिंग और अवे कैनिंग और पेंडरगेस्ट एलन कैली। डब्ल्यू के अंदर Ellen Kelly, Laura Delany, Cara Murray. पिछले गेम में देखो क्या हुआ था, एवा कैनिंग का पहला तीसरा था, ऑर्ला पेंडरगेस्ट का दूसरा चौथा ग्यारहवा, एलन कैली का पांचवा सातवां नौवा था, जॉल्सी लिटिल का छठवां छठवां आठवां था, कारा मुर्रे का दसवां चौदहवां था, मगुरी का बारहवां सोलहवां, लॉरा डिलानी का तेरहवां पंद्रहवां सत्रहवां था। तो ये इस टीम की बॉलिंग डिपार्टमेंट रह रही है। हैली मैथ्यूज वर्सेस कोई खास मैचअप नहीं है। राशादा विलियम्स का भी कोई खास मैचअप नहीं है, सबके सामने एक एक बार आउट भी है। समायना कैम्बेल वर्सेस मगुरी दो इनिंग्स में एक बार आउट किया है, खास मैचअप नहीं है यहाँ पे। Zaida James versus Sophie McMahon दो इनिंग्स में दो बार आउट किया है, पांच बॉल में जीरो रन देके। ली पॉल की बात करें तो ली पॉल वर्सेस कॉनेल चालीस बॉल में चौदह रन देके एक बार आउट किया है। Gaby Lewis versus Hayley Matthews सात इनिंग्स में तीन बार आउट किया, एटी फाइव बॉल में सेवेंटी सिक्स रन देके। कॉनेल ने ग्यारह इनिंग्स में दो बार आउट किया, सतहत्तर बॉल में बावन रन देके, अच्छा मैचअप है। एमी हंटर वर्सेस कॉनेल चार इनिंग्स में दो बार आउट किया, सोलह बॉल में ग्यारह रन देके। एफी फ्लेचर ने सत्रह बॉल में पंद्रह रन देके तीन इनिंग्स में दो बार आउट किया। Orla Prendergast versus Hayley Matthews छह इनिंग्स में दो बार आउट किया है। चेरी एन फ्रेशर ने भी इनको चार इनिंग्स में दो बार आउट किया, उनतीस बॉल में अट्ठाईस रन देके। हिमा रिचर्डसन कोई खास मैचअप नहीं, अच्छी क्रिकेटर है, बॉलिंग करे तो उसकी बहुत वैल्यू बढ़ जाएगी, बैटिंग तो अच्छी कर ही लेती हैं। Laura Delany versus Hayley Matthews पांच इनिंग्स में तीन बार आउट किया, it's a captain versus captain battle, forty nine ball के अंदर थर्टी नाइन रन देके। एफी फ्लेचर ने भी पांच में दो बार आउट किया हुआ है। ऑफ स्पिन थ्रेट देखते हैं तो आप देखें आयरलैंड वुमेन की टीम 40 इनिंग्स के अंदर 60 विकेट दे चुकी है ऑफ स्पिनर्स को, स्ट्रगल करती हैं। वेस्ट इंडीज़ भी ऐसे ऑप्शन के सामने स्ट्रगल करती हैं। लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स स्पिनर्स की बात करें, वेस्ट इंडीज़ ने 41 के अंदर 69 विकेट्स दिया है और ये टीम खिला नहीं रही ली पॉल को, मेरे समझ के बारे क्यों नहीं खिला रही है। आयरलैंड भी लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स के सामने फंसती है। Leg spin threat versus Ireland 35 में 50 विकेट दिया है। वेस्ट इंडीज लेग स्पिन को अच्छा खेली है, 33 में 35 विकेट दिया है। चलते हैं यहाँ पे साइन अप कर सकते हो विजन इलेवन पे फ्री के अंदर पाँच सौ rupees sign up bonus, entry fees बहुत कम है। Common captain Hayley Matthews, Afy Fletcher अलग जाना है। और लेफ्ट पेंडरगेस्ट लॉरा डिलानी को ट्राई कर लेना। हेनरी और एलन के लिए दो ऑलराउंडर से कहीं ना कहीं से आपके वैल्यू दे जाती हैं। वन मिलियन का मिशन देखते हैं कब पूरा होता है। मोबाइल ऐप और वेबसाइट है स्टैट्स डॉट कॉम, आप जाके स्टैट्स चेक कर सकते हो। वीडियो के अंदर टोटल 72 स्लाइड्स है भाई सब, बड़ी मेहनत मशक्कत लगती है। चैनल पे न्यू सब्सक्राइब कर लो, घंटी बटन दबा दो, टीम्स की बात करते हैं फिर। फिलहाल मेरी टीम ऐसी बन रही है, इसके अंदर मैं एफी फ्लेचर के बदले लॉरा डिलानी को भी वाइस कैप्टन कर सकता हूँ और पेंटेगस्ट को भी। दो मेरे पास बहुत अच्छे ऑप्शन है वाइस कैप्टनसी के।
ये दोनों के साथ मैं जा सकता हूँ इंस्टेड ऑफ एफी फ्लेचर, पहले कह रहा हूँ। कॉनेल यहाँ पे एक अच्छी प्लेयर है, अली अलीन है, चेरियन फ्रेशर, हेनरी यहाँ पे, हंटर, कैम्बेल, गैबी लुइस। अब एक चेंज आपको जो करना है वो आप कर सकते हो, कारा मुर्रे को ले सकते हो, बहुत अच्छी लेग स्पिनर है, विकेट टेकिंग बॉलर है, इसका दिन रात तो आराम से दो तीन विकेट खुल के जा सकती है। पहले गेम के अंदर भी इसने अच्छी बॉलिंग करी थी, फोर्टी सेवन पॉइंट्स दिए थे, तो ट्राई कर लेना कारा मुर्रे को, बहुत अच्छी लेग स्पिनर रही है हमेशा। अब अलग क्या करना है, अलग करने की बात आती है कैना जोसेफ। पिछले मैच में बॉलिंग नहीं करी, पर ये मैच की ज़्यादा इंपॉर्टेंस नहीं है, डेड रबर है, कुछ फर्क पड़ेगा नहीं, कोई भी टीम जीते। तो कैना जोसेफ इस मैच में बॉलिंग कर सकती है, और जब बॉलिंग करी कैना जोसेफ, समझ लेना एक दो विकेट तो पक्के मिलेंगे उसको, तो ट्राई करना उस प्लेयर को, जिगरा रख रहे हो तो। कैम्बल और मैरी एमी हंटर इंपॉर्टेंट है। कैम्बल सिर्फ कीपिंग से आपको पॉइंट्स देगी यार, बैटिंग से मैं ज़्यादा एक्सपेक्ट कर नहीं रहा। पिछले गेम में फोर्टी फोर पॉइंट्स जैसे ना बिना बैट को हाथ लगाए, बिना बैट को हाथ लगाए फोर्टी फोर पॉइंट्स। टेलर खेलेगी तो ले लेना, गैबी लुइस को फिलहाल लिया हुआ है। ग्रैंड लीग खेल रहे हो तो यार यहाँ से कौन है जिसको ट्राई कर सकते हो यार, कोई है ही नहीं ढंग का ऑप्शन बैटर के अंदर। ऑलराउंडर के अंदर Laura Delany, Hayley Matthews, Prendergast, Henry भी बैटिंग अच्छी कर रही है। हिमा आर्चरसन बहुत अच्छी पिक हो सकती है ग्रैंड लीग्स के लिए, ली पॉल खेले तो उसको भी ट्राई कर लेना। हिमा आर्चरसन रन कर रही है फिलहाल। बॉलिंग सेक्शन से एफीफ कॉर्नेल, अलिया अलीन इंपॉर्टेंट, कारा मुर्रे के ऊपर नजर रखना, और यहाँ से नजर रखना आप इसके ऊपर। मगुरी अच्छी स्पिनर है, मुनिशर अच्छी स्पिनर है, कैना जोसेफ, कुछ ऐसे चार से पांच प्लेयर्स हैं जिनको आप ट्राई कर सकते हो। हिमा थोड़ी रिस्की है, बट ये जो लिस्ट है ना नीचे की, ये इंपॉर्टेंट लिस्ट लग रही है इस मैच के अंदर, इनको ट्राई करना। क्याना जोसेफ को, मगुरी को जो आयरलैंड की तरफ से खेलती हैं, थोड़ी रिस्की है बट मुनिशर अच्छी पिक है। कैना जोसेफ और मुनिशर और मुर्रे, तीन प्लेयर्स मेरे लिए ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, इनको ट्राई करना। देखते रहिए Stats Guruji, बहुत बहुत धन्यवाद आपने टाइम दिया मेरे को वीडियो को और मेरी क्वालिटी आपने समझने की कोशिश करी, बहुत बहुत धन्यवाद। मिलते हैं टेलीग्राम के ऊपर, लिंक मैंने आपको डिस्क्रिप्शन कमेंट सेक्शन में दिया हुआ है। सी you soon.